किसान भाइयों BPH यानी कि भूरा माहू, धान में भूरा माहू का प्रकोप जो है सबसे ज़्यादा होता है और इससे किसान का काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी होता है। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि धान में भूरा माहू को कंट्रोल कैसे करें क्या क्या दवा का प्रयोग करें, किस अवस्था में आती है, उसके बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे। मैं हूं गोविंद पटेल और आप देख रहे हैं Kheti ki Pathshala यूट्यूब चैनल। सबसे पहले बात करते हैं भूरा माहू की। तो भूरा माहू जो है तने में होने वाला एक कीट होता है जो कि धान के रस को चूसते रहता है, जिससे कि धान पूरी तरीके से ख़त्म भी कर सकता है और भूरा माहू से आपके 90 से 100 परसेंट तक का भी नुकसान हो सकता है। तो किस अवस्था में इसको हम लोग कंट्रोल करें? देखिए, धान में भूरा माहू को कंट्रोल करने के लिए रोपाई के 55 से लेकर 60 दिन बाद आपको जो है स्प्रे का शेड्यूल को बना लेना है। मैं आपको बताता हूँ किस शेड्यूल में आपको क्या स्प्रे करना रहता है। जैसे ही धान की रोपाई 55 से लेकर 60 दिन होता है, उस अवस्था में धान में भूरा माहू बनना चालू होता है। छोटे कीट रहते हैं, अंडे वगैरह, वो सारी चीज़ फूटना चालू होता है, तो वहीं से वो अपने जो है मतलब कि आने वाली पीढ़ी को बढ़ाना चालू करता है। उस अवस्था में अगर हम लोग कंट्रोल कर लेते हैं तो आप समझो आपकी धान में भूरा माहू नहीं लगने वाले हैं। लेकिन चलिए फिर भी आपने रोपाई के पचपन दिन बाद आपने उसका कंट्रोल नहीं कर पाया है तो उसके लिए मैं आज आपको कुछ स्प्रे बताता हूँ। अगर आपका रोपाई के जो है पचपन से साठ दिन हो रहा है तो आप हल्का कोई भी कीटनाशक जैसे कि थायोमेथोक्सोन हो गया, इमिडाक्लोप्रिड हुआ, ये दोनों में से किसी एक का भी आप प्रयोग करके आप उससे मुक्ति पा सकते हैं। या फिर अगर आपका ज़्यादा दिन हो चुका है तो और शुरुआती अवस्था में है तो आप थायोमेथोक्सोन या इमिडाक्लोप्रिड से आप उसको निपटा सकते हैं। उससे भी अगर कंट्रोल नहीं होता या फिर नहीं होगा टाइप से आपको लगता है तो आप पीआई कंपनी का एक ओसिन आता है उसको भी ले सकते हैं, या फिर जो है जो चैस आता है सिजेंटा का, उसका भी आप प्रयोग कर सकते हैं। ये वाले फार्मूला में और भी नाम से मिल जाते हैं आपको, मार्केट में मिल जाएगा। इससे जो है कंट्रोल हो जाएगा। इससे भी कंट्रोल नहीं होता तो एक रामबाण इलाज जो मेरे को लगता है वो है पेक्सलॉन। पेक्सलॉन से पूरी तरीके से भूरा माहू कंट्रोल हो जाता है। मेरा क्या शेड्यूल रहता है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, मैं जो है BPH को कंट्रोल करने के सबसे पहले तो या तो थायोमेथोक्सोन या इमिडाक्लोप्रिड इनका स्प्रे करता हूँ, उसके बाद मैं देखता हूँ ये लगभग पंद्रह दिन तक कंट्रोल कर देते हैं। फिर भी आप सात आठ दिन बाद देखें, आपको लगता है कि कुछ ज़्यादा दिख रहे हैं, कंट्रोल नहीं हो रहा है, तो आप ओसिन या चेस में से मैं किसी एक को प्रयोग करता हूँ। उसको उसके बाद भी जैसे कि चलो उसमें तो लगभग ख़त्म हो जाता है, लेकिन चलो फिर भी नहीं हुआ तो उसके बाद मेरा लास्ट डोज पेक्सलोन रहता है। उसके बाद मेरे पास भी कोई उपाय नहीं है, है ना। तो माहू को जो है ज़्यादा बढ़ने ना दें, पचपन से साठ दिन के बाद जो है एक स्प्रे आप कर दीजिए, कोई भी हल्का सा दवा का स्प्रे करेंगे आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये शेड्यूल को आप कंटिन्यू करिए, आपकी धान में माहू की जो प्रकोप है वो नहीं होगा। अगर आप और कुछ नए कीटनाशक का प्रयोग करते हैं तो उसको भी नीचे कमेंट कर दीजिएगा ताकि अन्य किसानों को इसका फ़ायदा मिल सके। फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।